आज की आपकी पुस्तक है, आखिर क्यों असफल होते हैं छात्र, पार्ट टू। छात्रों की असफलता के अन्य महत्वपूर्ण कारण हैं। अभी तक आपने असफलता के उन कारणों के संदर्भ में पढ़ा है जो छात्रों द्वारा स्वयं बताए गए हैं या जिनमें हम असफलता के सीधे कारण डायरेक्ट कॉज ऑफ फेलियर कह सकते हैं। अब हम बता रहे हैं कि ऐसे कारण जिन्हें छात्र बताने से हिचकिचाते हैं या स्वीकार करने में से पूर्व काफ़ी तर्क कुतर्क करते हैं। पहला, स्वयं की कमजोरियों एवं कमियों का आकलन करने में असमर्थता। दूसरा, सफलता के छोटे मार्गों में विश्वास। तीसरा, ऊँची महत्वाकांक्षाएँ, कमजोर नींव। चौथा, जहरीला वातावरण, असफलता का सबसे बड़ा कारण। पांचवा, बुरी आदतें, बुरी संगत, अपव्यय। छठा, निरंतर मेहनत न कर पाना। सातवां, प्रेम प्यार एवं छात्र जीवन। आठवां, दृढ़ निश्चय की कमी, घटता आत्मविश्वास। नौवां, अन्य छात्रों का अनुसरण, नकल। दसवां, अन्य गतिविधियां। ग्यारह, समूह में पढ़ाई। बारह, भाग्यवादी रवैया। चलिए पहले एक एक अब कारण पे विस्तृत वर्णन देखते हैं। पहला, स्वयं की कमजोरी एवं कमियों का आकलन करने की असमर्थता। अधिकांश छात्र स्वयं की कमजोरियों एवं कमियों का कभी भी आकलन नहीं करते हैं। वे कभी भी स्वयं की कमजोरियों एवं कमियों को पहचान कर उन्हें दूर करने का प्रयास नहीं करते हैं। निम्न कमजोरियां एवं कमियों पर गौर करें। लिखने की गति धीमी होना या हस्तलेख स्पष्ट न होना। बहुत से छात्रों की लिखने की गति, स्पीड बहुत धीमी होती है। बहुत से छात्रों की हस्तलेख ऐसा होता है कि एक बार लिखने के बाद यदि उन्हें स्वयं ही उसे पढ़ने को कहा जाए तो वो स्वयं ही अटक अटक कर पढ़ते हैं। इस प्रतियोगिता के युग में हर परीक्षा में न केवल समय का अभाव होता है, बल्कि आपकी हर कमी आपको अन्य से पीछे कर देती है। अच्छे हस्तलेख एवं गति वाला छात्र आपसे निश्चित रूप से अधिक अंक का हकदार है। वह कम समय में अधिक लिख सकेगा और आपसे अधिक प्रश्न हल करने में सक्षम होगा। लगातार लिखने का अभ्यास करने से, नोट्स बनाने से आप इन कमियों को दूर कर सकते हैं। If you have the courage to begin, you have the courage to success. समझाने एवं याद करने की क्षमता एवं योग्यता। कई छात्र कक्षा में शिक्षक द्वारा पढ़ाए गए टॉपिक को एक बार सुनने से ही समझ लेते हैं। कुछ छात्रों को एक बार पढ़ने पर वह टॉपिक अच्छी तरह समझ आ जाती है। कुछ छात्र ऐसे होते हैं जिन्हें दो बार पढ़ने से वह टॉपिक समझ में आता है। कुछ ऐसे भी छात्र होते हैं जिन्हें उस टॉपिक के नोट्स बनाकर लिखने के बाद ही वह टॉपिक समझ में आता है, याद हो पाता है।
कुछ छात्र ऐसे भी होते हैं जिन्हें याद तो सब कुछ होता है, आप उनसे उस टॉपिक पर वार्तालाप करें तो वे आपको इतनी जानकारी दे देंगे कि आप हतप्रभ रह जाएँगे, लेकिन उनका परीक्षा में उत्तर लिखने का तरीका, उनका प्रस्तुतिकरण इतना असंगत, अस्पष्ट होता है कि बहुत कुछ अच्छी जानकारी होने पर भी वे अच्छे अंक प्राप्त नहीं कर सकते हैं। अंक तो इस आधार पर आते हैं कि आपने क्या लिखा है, न कि इस आधार पर कि आपको क्या आता है। ऐसे छात्र साक्षात्कार में अधिक सफल होते हैं, लेकिन लिखित में विशेषतः व्याख्यात्मक प्रश्न पत्र में अच्छे अंक प्राप्त नहीं कर पाते हैं। सबसे महत्वपूर्ण यह है कि छात्र स्वयं की कमजोरियाँ, कमजोरियों एवं कमियों को पहचानने एवं प्रयास करके उन्हें दूर करे। स्पष्ट बात है कि यदि आप किसी टॉपिक को लिखने के बाद ही समझ सकते हैं या याद कर सकते हैं, आपका विश्वास तभी विकसित होता है जब आप उस टॉपिक पर नोट्स तैयार कर लेते हैं। तो आपको नोट्स बनाने की आदत डालनी होगी अगर आप सफल होना चाहते हैं तो। यदि आप किसी टॉपिक को दो बार पढ़कर ही उसे संतोषप्रद रूप से समझ पाने में असमर्थ हैं तो दो बार ही पढ़ें। हर छात्र की क्षमता योग्यता अलग-अलग है। अपनी क्षमता योग्यता का सही आकलन करें, अपनी कमजोरियों कमियों को पहचानें, उसके अनुसार ही अपनी तैयारी करें। The world of achievement has always belongs to the optimist. दूसरा कारण, सफलता के छोटे मार्गों में विश्वास। बहुत से छात्र परीक्षा में पास होने के लिए शॉर्टकट का सहारा लेते हैं। एकेडमिक परीक्षा में तो सप्ताह सीरीज, शॉर्टकट्स इत्यादि पढ़कर पास होना फिर भी संभव है, लेकिन प्रतियोगी परीक्षाओं में असंभव है। वैसे इन परीक्षाओं में भी जो छात्र शॉर्टकट का सहारा लेकर परीक्षा देते हैं, वे भी प्रश्न पत्र का पैटर्न परिवर्तित होने पर धोखे में रह जाते हैं। हमने देखा है कि जैसे ही किसी प्रतियोगिता परीक्षा में फॉर्म भरे जाने शुरू होते हैं, शहर के विभिन्न कोचिंग संस्थानों के विज्ञापन आने शुरू हो जाते हैं। वे मात्र दो तीन माह में हर विषय की पूरी तैयारी कराने का दम भरते हैं एवं अपने पिछले रिकॉर्ड पासिंग कैंडिडेट को बढ़ा चढ़ाकर बताते हैं। छात्र ऐसी संस्थान में प्रवेश लेने के बाद स्वयं का भविष्य सुरक्षित समझते हैं। उनका मन स्थिति ऐसी होती है कि जैसे अब उनको पास कराने की जिम्मेदारी बस उस संस्थान की है। जरा सोचें, क्या कोई कोचिंग इंस्टीट्यूट मात्र दो ती, तीन माह में आपके सभी विषयों की पूरी तैयारी करा सकता है? यह एक सहायता तो आपको दे सकता है, आपकी विशेष कमजोरी को दूर करने हेतु रास्ता तो बता सकता है, लेकिन जब तक आप पहले से ही उस अभिष्ट परीक्षा हेतु तैयार नहीं हैं, मात्र कोचिंग संस्थान में प्रवेश लेने से कुछ नहीं हो सकता है। तीसरा, ऊंची महत्वाकांक्षाएं, कमजोर नींव।
बहुत से छात्र अन्य छात्रों का अनुसरण करते हुए किसी अभीष्ट परीक्षा की तैयारी हेतु कोचिंग संस्थानों में प्रवेश ले लेते हैं, बिना यह सोचे हुए कि वे इतने सक्षम हैं भी या नहीं। जैसे छात्र आईआईटी या कैट परीक्षाओं की तैयारी हेतु अपने शहर या अन्य शहरों में जाकर कोचिंग संस्थाओं में प्रवेश ले लेते हैं। ऐसे छात्रों में से अधिकांश छात्रों की नींव बहुत कमज़ोर होती है। छात्र जीवन के बाद जीवन में इतनी तरह की व्यस्तताएँ बढ़ जाती है कि सामाजिक आर्थिक बंधन इतने हो जाते हैं कि फिर विरल ही लोग आगे पढ़ाई करने की हिम्मत जुटा पाते हैं। It is not because things are difficult that we do not dare, it is because we do not dare that they are difficult. आजकल जगह जगह पर शहरों में ऐसे कोचिंग संस्थान खुले पड़े हैं जो छात्रों को इसी तरह की महत्वाकांक्षाओं के बलबूते आज करोड़ों रुपया कमा रहे हैं। ऐसे छात्र जिनका कक्षा ट्वेल्थ में प्राप्त अंक प्रतिशत मात्र साठ सत्तर प्रतिशत ही होता है, वे आईआईटी जैसे परीक्षा की तैयारी हेतु कोचिंग संस्थान में प्रवेश ले लेते हैं। उन्हें वास्तविक रूप से नब्बे से पंचानवे प्रतिशत अंक प्राप्त छात्रों से स्पर्धा करनी होती है। अधिकांशतः परिणाम तब जब आता है तो ऐसे कमज़ोर नींव वाले छात्र फेल हो जाते हैं। कोचिंग संस्थान मात्र छात्रों को सहारा प्रदान करती है। वास्तविक रूप में तो सफलता छात्रों की स्वयं की मेहनत एवं लगन पर निर्भर है। जरा सोचिए, एक छात्र जिसने कक्षा ट्वेल्थ में मात्र साठ सत्तर परसेंट तक ही अंक प्राप्त किए हैं, क्या वह कोचिंग संस्थान के बल पर नब्बे से पंचानवे प्रतिशत अंक प्राप्त करने वाले छात्रों से मुकाबला कर सकता है? इसी तरह स्नातक स्तर तक औसत अंक प्राप्त करने वाला छात्र जिसकी न अंग्रेजी बहुत अच्छी है न गणित बहुत अच्छा है, वह जब कैट की परीक्षा हेतु किसी कोचिंग संस्थान में प्रवेश लेता है तो उन मेधावी छात्रों के मुकाबला करना होता है जो अंग्रेजी एवं गणित में उससे बहुत आगे हैं। उच्च महत्वाकांक्षा रखना कोई गलत बात नहीं है, लेकिन छात्रों को अपनी क्षमता योग्यता का आकलन अवश्य करना चाहिए। जो छात्र कक्षा ट्वेल्थ तक तो मस्ती मारते हैं, अपना समय व्यर्थ चीज़ों में बर्बाद करते हैं, वे इच्छा यह रखते हैं कि अब वे आईआईटी में सफल हो जाएं। Courage to start and willingness to keep everlasting at it are the requests for success. आपके द्वारा नष्ट किया गया समय आपको ही तो दुखी देगा। आपके द्वारा नष्ट किया समय आपको ही तो दुख देगा। इसी प्रकार कैट या अन्य किसी प्रतियोगिता परीक्षा में सफलता की महत्वाकांक्षा रखने वाले छात्रों को अपना आकलन उन छात्रों के सापेक्ष में करना होगा जो उनसे बहुत श्रेष्ठ हैं।
हम यह नहीं कहते कि मेहनत करने से आप श्रेष्ठतर स्तर को प्राप्त नहीं कर सकते या कर सकते हैं, अवश्य कर सकते हैं, लेकिन आपकी महत्वाकांक्षाएं आपके स्तर के अनुकूल ही होनी चाहिए। याद रखें, असफलता का कारण उच्च महत्वाकांक्षा नहीं बल्कि कमजोर नींव है, और कमजोर नींव पर कभी बहुमंजिला इमारत नहीं बन सकती है। If you want to achieve great success, make your foundation strong. With poor foundations, you shall tumble to the ground. जहरीला वातावरण असफलता का सबसे बड़ा कारण। आज का छात्र वर्ग ऐसे जहरीले दूषित वातावरण से गुजर रहा है जिसमें नैतिकता एवं चरित्र मूल्यहीन हो चुके हैं एवं चारों तरफ अश्लीलता, कुति कुतिसत विचार, कुकामनाओं का बोलबाला है। छात्रों में बढ़ती धूम्रपान, ड्रग्स पान, मदिरा पान की आदतें, पश्चिमी सभ्यता एवं संस्कृति का अंधाधुनीकरण, छात्र छात्राओं में सेक्स के प्रति खुलापन, येन केन प्राक्रेन शीघ्र अमीर बनने की कामनाओं के कारण बढ़ती आपराधिक प्रवृत्ति वर्तमान वातावरण में स्पष्ट दृष्टिगोचर है। आदर्शहीन समाज जहां भ्रष्टाचार का बोलबाला है, मेहनत एवं ईमानदारी से जीवन यापन की अपेक्षा येन केन प्राक्रेन by hook and by crook पैसा कमाना सर्वोच्च प्राथमिकता है, औकात से अधिक व्यय करना, दिखावा जहां प्रमुखता पाता है, बलात्कार हिंसा की खबरें आम बात बन चुकी है, अमर्यादित जीवन यापन, जश्न एवं पार्टीबाजी सफलता की सीढ़ी है। ऐसे वातावरण में किशोर एवं छात्र छात्राओं से सही रास्ते पर चलकर सही मायने में सफल होने की उम्मीद करना अमावस में चंद्रमा की तलाश के समान है। वर्तमान समय में छात्र वर्ग बहुत कठिन दुर्गम स्थिति में दो चार हो रहा है। किशोरावस्था में छात्र छात्राओं में होने वाले शारीरिक परिवर्तनों के कारण विपरीत लिंग के प्रति स्वाभाविक लगाव आकर्षण रहता है। इसके अतिरिक्त जिस तरह की फिल्में आज बन रही है, टीवी सीरियल में सेक्सुअल संबंधों के प्रति जिस तरह की उदारता एवं खुलापन दर्शाया जा रहा है, इंटरनेट साइबर कैफे का जिस तरह जाल बिछा हुआ है, छात्र वर्ग जिस तरह इंटरनेट पर सरलता से उपलब्ध अश्लील सामग्रियों का रसपान करता देखा जा रहा है, 95% छात्र वर्ग उम्र से पहले सेक्स के हर पहलू के बारे में स्वयं की जानकारी का दावा करता देखा जा रहा है। छात्रों में व्याप्त विकृति, कुत्संग एवं कामुकता मानव विचार हेतु इंटरनेट बहुत अधिक जिम्मेवार है। विदेशी चैनल पर दिखाई जाने वाली पिक्चर्स में चुंबन तो बहुत आम है, इसके अतिरिक्त अश्लीलता की कहानी की मांग के आधार पर जिस तरीके से परोसा जिस तरीके से परोसा जा रहा है, वह सब एक ऐसे जहरीले वातावरण को जन्म दे चुका है जो आज के छात्र वर्ग की असफलता हेतु बहुत कुछ जिम्मेदार है। छात्र छात्राओं द्वारा फिल्मी नायक नायिकाओं की तरह उत्तेजक कपड़े पहनना क्या छात्र वर्ग की अपनी लक्ष्य को प्राप्त करने की गंभीरता को कहीं व्यक्त करता है? स्कूल कॉलेज में आज जिस तरह सज संवर कर छात्र वर्ग जाता है, वह कहीं न कहीं तो आपको अपने लक्ष्य से डिगा ही रहा है। कपड़ों में विभिन्न प्रकार के परफ्यूम का प्रयोग किस लिए? क्या आप अन्य को अपनी ओर आकर्षित करने की इच्छा रखते हैं? क्या आप स्वयं को हीरो की तरह प्रदर्शित नहीं करना चाह रहे हैं? याद रखें, सेवन बाई टेन, सेवन या ten year from now it won't to the matter what shoes you wore and the jeans you to the what, what will be the matter what you achieve and where you stood. अब से सात दस दस वर्ष बाद इसका कोई मायने नहीं होगा कि आपने कैसे जूते पहने, आपके बाल कैसे दिखते थे, आपने कैसी जीन्स खरीदी। महत्वपूर्ण होगा कि आपने जीवन में क्या प्राप्त किया एवं आप अब कहाँ खड़े हैं, अर्थात आपकी सामाजिक स्थिति क्या है। फिल्मी हीरो हीरोइन की नकल करके तो आप असली हीरो बन नहीं सकते। असली हीरो बनने के लिए आपको बहुत त्याग तपस्या करनी होगी। संचार साधनों में हुए क्रांति ने मोबाइल फ़ोन को हर आम खास की ज़रूरत बना दिया। छात्र वर्ग से मोबाइल फ़ोन नहीं होना फ़ोन नहीं होना एक हीनता का घोतक बन गया है। छात्र छात्राओं द्वारा मोबाइल फ़ोन का दुरुपयोग किस तरह से किया जा रहा है, इसके बारे में बहुत अधिक लिखने की आवश्यकता शायद नहीं है। सारे दिन माता पिता से छुपकर पढ़ाई का नाटक करते हुए माता पिता के आने पर पढ़ाई की बातें शुरू कर देना, मज़े ले लेकर बातें करना खूब देखा जा रहा है। बुरी आदतें, बुरी संगत, अपव्यय। आज का छात्र बहुत ही विपरीत परिस्थितियों से गुजर रहा है। सड़क पर बहुत फिसलन भरी जगह जगह गड्ढे हैं, कुएँ हैं, खाइयाँ हैं। बहुत विवेक से संभल संभल कर एक एक कदम बढ़ाने की आवश्यकता है। अत्यधिक संयम, नैतिक बल, मानसिक शक्ति की आवश्यकता है। आज के छात्र वर्ग को एक बार फिसले तो संभालना बहुत मुश्किल होगा। बुरी आदत जितनी शीघ्र आप अपने जाल को बुनती है, अच्छी आदतें, अच्छे विचार पर दृढ़ रहना उतना ही कठिन है। आज का अधिकांश छात्र वर्ग एक न एक बुरी आदत का शिकार है। जर्दा मिली चूरी, पान मसाला, धूम्रपान तो आम बात है। बहुत से छात्र ड्रग्स लेने, मदिरा पान के अभी से आदी हो चुके हैं। खास तौर से अमीर परिवार के छात्र वर्ग में ये आदतें खूब पाई जाती है, जिसका शिकार मध्यम वर्गीय एवं गरीब परिवार से आए छात्र भी हो जाते हैं।
माता पिता बच्चों की अच्छी परवरिश को ध्यान में रखते हुए अपने साथियों के मध्य लघुता, इंफीरियरिटी महसूस न हो, उन्हें मनचाही राशि उपलब्ध कराते हैं। कई छात्र तो माता पिता से विभिन्न प्रकार के झूठ बोलकर उन्हें सीधे सीधे बेवकूफ़ बनाकर धनराशि की मांग कर लेते हैं और इस धनराशि का अपव्यय वो अपनी गलत आदतों, पार्टी, जश्न में करते देखे जा सकते हैं। बुरी आदतों का जन्म बुरी संगत से होता है। सर्वप्रथम छात्र शौकिया कोई गलत कार्य करते हैं, फिर धीरे धीरे यह शौक उनकी आदत बन जाता है और इन शौक आदत की पूर्ति हेतु न केवल माँ बाप से झूठ बोलकर पैसे ऐंठे जाते हैं, बल्कि चोरी चकारी भी शुरू हो जाती है। आज छात्र वर्ग में बढ़ती आपराधिक प्रवृत्ति हेतु कुछ ये बुरी आदतें जिम्मेवार है। अपव्यय की प्रवृत्ति उन्हें अपराध के लिए उकसाती है। एक सर्वेक्षण के अनुसार 15 से 20 वर्ष उम्र के से में लगभग 70 प्रतिशत छात्र मदिरा का स्वाद चख चुके होते हैं। बढ़ते हुए अपराधों में युवा पीढ़ी के सुशिक्षित का अधिक योगदान है। बड़े बड़े संगीन जुर्मों में शिक्षित युवा पीढ़ी लिप्त पाई गई है। कानून की पकड़ से बचने के लिए यह युवा वर्ग बहुत बुद्धिमानी से अपराधों को अंजाम देता है। साइबर अपराधों के कितने ही मामलों में शिक्षित वर्ग की भूमिका सिद्ध हो चुकी है। चोरी छिपे किसी छात्रा की अश्लील फोटो खींचकर उन्हें बेचना या दिल्ली विश्वविद्यालय केस एवं जम्मू कश्मीर में अनार गुप्ता के केस ऐसे उदाहरण हैं जो स्वतः ही छात्र वर्ग में व्याप्त कुत्सित मनोविकार, येन केन प्रकारेण पैसे कमाने की भूख, नैतिक एवं चारित्रिक पतन को व्यक्त करते हैं। जरा सोचिए, एक सफल व्यक्ति से जब असफलता हेतु सबसे मुख्य कारण के बारे में पूछा गया तो उनका जवाब था बुरी संगत। जब उनसे सफल होने का राज पूछा गया तो उनका कहना था संयम एवं मेहनत। एक भी बुरी आदत आपको असफल करने हेतु पर्याप्त है और आप इतने जहरीले वातावरण में जी रहे हैं कि जहां गंदी आदतों आपको हर तरफ पकड़ने फंसाने हेतु लुभा रही है। अपने जीवन को सफल बनाने के लिए आपको बहुत संयम, विवेक एवं उच्च नैतिक बल की आवश्यकता है। एक घटना, एक धनी बाप का बेटा जीप से कॉलेज जा रहा था। उसके साथ चार अन्य छात्र भी जीप पे सवार हो गए। आगे जाकर कुछ लड़कियों का समूह रास्ते में खड़ा मिला। जीप ने हॉर्न दिया तो कुछ लड़कियां हट हट गई। दो लड़कियां अभी हट ही रही थी कि धनी बाप के बेटे ने कमेंट किया, क्या सड़क तुम्हारे बाप की है जो रास्ता नहीं छोड़ सकते? पता नहीं कि हम आ रहे हैं। एक लड़की ने जवाब दिया, इतना अमीर ज़्यादा है तो अपनी प्राइवेट सड़क बनवा ले और वह वहीं खड़ी हो गई। अमीरजादे ने जवाब दिया, हट जा नहीं तो जीप चढ़ा दूंगा। बात बढ़ गई, लड़की भी अड़ गई, कहाँ चढ़ा कर बता।
अमीरजादे का गुस्सा सातवें आसमान पर था, उसे कुछ नहीं सूझा, बस जीप चढ़ा दी और लड़की ने दम तोड़ दिया। पुलिस केस बना, उस अमीरजादे के साथ जीप में बैठे अन्य चार छात्रों की पकड़ लिए गए और पांचों की जिंदगी तबाह हो गई। देखो, बुरी संगत का प्रभाव नुकसान ऐसा कई बार हो जाता है। कई बार ऐसे छात्र के चक्कर में पड़ पड़कर कई निर्दोष छात्रों की जिंदगी भी बर्बाद तबाह हो जाती है। कहते हैं कि आग के पास बैठने से तपन तो लगेगी ही। याद रखें, कोयले का संग कालिख के अतिरिक्त कुछ और कभी नहीं दे सकता। निरंतर मेहनत न कर पाना। प्रिजर्वेशंस का अर्थ होता है किसी लक्ष्य प्राप्ति हेतु निरंतर मेहनत करना। आज अधिकांश छात्र वर्ग को हर कार्य तुरंत चाहिए। उनकी सोच महत्वाकांक्षी बहुत बड़ी है। छात्रों के एक समूह से जब यह पूछा गया कि आप जीवन में क्या बनना चाहते हैं तो जवाब कुछ इस प्रकार थे, मैं आईएएस, आईपीएस बनना चाहता हूँ, मैं इंजीनियर बनना चाहता हूँ, मैं साइंटिस्ट बनना चाहता हूँ, मैं एक बड़ी कंपनी का सीईओ बनना चाहता हूँ, मैं करोड़पति बनना चाहता हूँ। कोई भी छात्र क्लर्क बनना कोई भी छात्र क्लर्क नहीं बनना चाहता। हर छात्र की महत्वाकांक्षा बहुत ऊंची है। अच्छी बात है, लक्ष्य ऊंचा रखना एक बहुत अच्छी सोच को व्यक्त करता है, लेकिन उस लक्ष्य को प्राप्त करने हेतु जो निरंतर उद्योग प्रयास कड़ी मेहनत की आवश्यकता है वह अधिकांश छात्रों में नहीं पाई जाती है। जब अन्य लोग सो रहे हों तो आप अध्ययन कीजिए, जब अन्य लोग घूम फिर रहे हों तब आप काम कीजिए, जब अन्य लोग खेल रहे हों तब तैयारी कीजिए, और जब अन्य लोग मात्र इच्छा कर रहे हों तो आप सपने देखिए। बहुत से छात्र ऐसे देखे जा सकते हैं जो एकेडमिक योग्यता अर्जित करने हेतु बहुत मेहनत करते हैं, लेकिन जब कोई प्रतियोगिता परीक्षा देनी हो तो वे पार्ट टाइम जॉब की तरह मेहनत करते हैं। आप आईएएस तो बनना चाहते हैं, लेकिन उसके लिए जिस कड़ी मेहनत की आवश्यकता है वह आप नहीं करते। आप एक क्लर्क की तरह पढ़ाई करके सफलता चाहते हैं। एक कंपनी का सीईओ का सपना देखने वाला विद्यार्थी अपनी अंग्रेजी को भी ठीक करने हेतु मात्र कोचिंग संस्थान पर निर्भर रहता है। करोड़पति बनने का सपना देखने वाला छात्र अपने छात्र जीवन में सुबह नौ बजे उठकर साढ़े सारे दिन में मात्र दो घंटे पढ़ाई करने का लक्ष्य प्राप्त करने की सोचता है। वैज्ञानिक बनने की चाह रखने वाला छात्र कहता है कि सायंकाल कोई पढ़ाई का समय होता है क्या, उसे अपने दोस्तों के साथ सैर सपाटा पार्टीबाजी बहुत पसंद है। ऊंचा लक्ष्य प्राप्त करना है तो उसके अनुसार स्वयं को ढालना होगा। याद रखें, यह छात्र जीवन है जो आपके अपने भविष्य निर्माण हेतु तो पूरा अवसर देता है। इस समय को यदि आप व्यर्थ करते हैं तो न तो इतना उचित समय कभी जीवन में मिलेगा और न फिर आप अपना लक्ष्य पूर्ण कर पाएंगे। छात्र जीवन के बाद जीवन में इतनी तरह की व्यस्तताएं बढ़ जाती है कि सामाजिक आर्थिक इतने बंधन हो जाते हैं कि फिर विरल ले ही लोग आगे पढ़ाई करने की हिम्मत जुटा पाते हैं। छात्र जीवन में आपका एक ही काम है, पूर्ण ईमानदारी से कड़ी मेहनत करें, अपने लक्ष्य को प्राप्त करें। आप पर कोई सामाजिक आर्थिक बंधन नहीं है। कुछ लोग मेरी सफलता का श्रेय मेरी बुद्धिमत्ता को देते हैं। मुझे तो केवल इतना पता है कि मेरी सारी की सारी बुद्धिमत्ता केवल कठिन एवं लगातार परिश्रम का परिणाम है। अलेक्जेंडर हैमिल्टन। डेनियल वेबस्टर ने बहुत अच्छी बात कही है, जो कुछ मैं हूँ वह मेहनत करके बना हूँ। मैंने जीवन भर सुस्ती से रोटी का एक टुकड़ा भी नहीं खाया। Talent alone is not suffice to achieve goal. Without preservation your talent can keep you above the blind, but you will never be the best among the elite. मात्र प्रतिभा के बूते आप लक्ष्य हासिल नहीं कर सकते। बिना लगातार परिश्रम के प्रतिभा आपको अंधों में काना राजा तो बना सकती है, लेकिन श्रेष्ठों से श्रेष्ठतर कभी नहीं बना सकती। सातवां, प्रेम प्यार एवं छात्र जीवन। फिल्मों एवं सीरियलों से जन्मी यह छूत की बीमारी आज छात्र वर्ग में खूब व्याप्त है। मजे की बात यह है कि छात्र के मुछ के बाल भी पूरे उगे नहीं हैं और वह कहता है कि मुझे प्यार हो गया है। कक्षा इलेवेंथ ट्वेल्थ के बहुत से छात्र छात्राएं प्यार प्रेम के रोग से ग्रस्त मिल जाएंगे। कॉलेज जहां छात्र छात्राएं अपना भविष्य बनाने हेतु प्रवेश लेते हैं, कुछ ही दिनों में प्रेम प्यार के महासागर में डूबते उतरते हुए देखे जा सकते हैं। इस तरह की डायलॉगबाजी छात्र वर्ग में खूब सुनने को मिलती है। लव एट फर्स्ट साइट, प्यार ही तो जीवन है, प्यार के लिए हम सारी दुनिया से टकरा सकते हैं। माता पिता सोचते हैं बेटा अपनी पढ़ाई पूरी करके कहीं अच्छी नौकरी पर लगेगा, समाज में प्रतिष्ठा प्राप्त करेगा, लेकिन मालूम पड़ता है कि बेटा तो प्यार के पींगे पढ़ा रहा है। पढ़ाई हेतु कड़ी मेहनत करने की बजाय समाज में माता पिता से प्यार हेतु टकराने की कड़ी प्रतिज्ञा कर चुका है। समाज में स्वयं को क्या प्रतिष्ठा करेगा, वह तो माता पिता की प्रतिष्ठा धूल में मिलाने को तैयार है। इंजीनियरिंग कॉलेज में पढ़ने वाले छात्र ने अपने माता पिता से कहा कि मैं उस लड़की से प्यार करता हूँ, उससे शादी करूँगा, आप क्या कहते हैं? माता पिता ने समझदारी से काम लेते हुए कहा कि अभी इंजीनियरिंग पूरी करने में दो वर्ष और लगेंगे, अपना लक्ष्य हासिल करो, फिर जैसा तुम चाहोगे हो जाएगा। छात्र माता पिता की बात को मान गया। अगले वर्ष वह लड़की किसी अन्य लड़के से प्यार करने लगी गई। कुछ समय वह छात्र बहुत अनमना परेशान रहा, लेकिन फिर रास्ते पर आ गया। प्यार प्रेम का एक समय होता है। छात्र जीवन में प्यार प्रेम का जुनून आपको लक्ष्य से विमुख करता है। कई छात्र तर्क देते हैं, प्यार किया नहीं जाता, हो जाता है। इसे तर्कों के आधार पर नकारे की अपेक्षा यह समझना आवश्यक है कि भविष्य बनता नहीं, बनाया जाता है।
भविष्य निर्माण हेतु आपको बहुत संयम पूर्वक स्वविवेक से कठिन मेहनत करनी पड़ेगी। प्रेम प्यार का जंजाल आपके मस्तिष्क को इसके प्यार प्रेम के अतिरिक्त कुछ और सोचने ही नहीं देता। कई छात्र स्कूल तक मेरिट में आते हैं। मित्रों, रिश्तेदारों, माता पिता एवं स्वयं छात्र को जीवन में बहुत कुछ प्राप्त करने की आशा उम्मीद होती है, लेकिन कॉलेज के उन्मुक्त वातावरण में प्रेम प्यार के झंझट में ऐसे फंसते हैं कि भविष्य अंधकारमय हो जाता है। कई छात्रों को छात्राओं से बात करने का, उनके साथ रहने का ऐसा मोह हो जाता है कि वे एक दो छात्राओं से धर्म बहन का रिश्ता गांठ लेते हैं। कई मामलों में तो इस पढ़ाई पर कम एवं अपनी धर्म बहन पर उनकी पढ़ाई पर अधिक ध्यान देकर यह प्रदर्शित करना चाहते हैं कि वे उसे सगी बहन की तरह मानते हैं। स्वयं के घर में यदि सगी बहन या माता पिता ने कुछ कार्य दिया तो वे गुस्सा करते हैं, पढ़ाई की बात कहकर टालते हैं, छोटे से काम को भी बहुत आसान जताकर करते हैं, लेकिन धर्म धर्म बहन के काम के लिए न समय की चिंता, न पैसे की, न स्वाभिमान की। Property may be the destroyed and money may lose it to the purchasing power, but character, health, knowledge and good judgment will always be demand under all condition. College जीवन का प्रेम प्यार शादी के बाद कितना बना रहता है, यह एक अलग बिंदु है जिस पर बहुत चर्चा की जा सकती है, लेकिन कॉलेज जीवन में प्रेम प्यार आपके लक्ष्य प्राप्ति के प्रयासों में बाधा पहुंचाता है, आपको अपने लक्ष्य से विमुख करता है, यह कटु सत्य है। आपकी क्षमता, योग्यता जो अपने लक्ष्यों को प्राप्त करने में काम आ सकती है, वह प्रेम प्यार के रोग से उत्पन्न विभिन्न सामाजिक कारणों को दूर करने से टकराने में व्यय हो जाती है और आप जिस पूरी क्षमता योग्यता से अपने लक्ष्य प्राप्ति की ओर अग्रसर हो सकते थे उसमें निश्चित ही कमी आती है। यह निर्विवाद तथ्य सत्य है। दृढ़ निश्चय की कमी, घटता आत्मविश्वास। दृढ़ निश्चय की कमी आज के अधिकांश छात्रों में देखी जा सकती है। छात्रों के लिए समूह से प्रश्न किया गया कि जीवन में आप जो कुछ बनना चाहते हैं बन पाएंगे। अधिकांश छात्रों के उत्तर निम्न प्रकार के थे: मैं प्रयास तो करूंगा लेकिन बन पाऊंगा या नहीं कह नहीं सकता। बनना न बनना तो मेरे हाथ में नहीं है, सब कुछ भविष्य में आने वाली परिस्थितियों पर निर्भर है। भाग्य साथ देगा तो बन जाऊंगा। एक छात्र का जवाब था, मुझे तो डॉक्टर ही बनना है, मैं डॉक्टर बन के ही रहूंगा। इस एक छात्र के अतिरिक्त अन्य सभी छात्रों ने जो जवाब दिए उनमें कहीं न कहीं एक दृढ़ निश्चय की कमी, डावाडोल आत्मविश्वास दृष्टिगोचर होता है। दृढ़ निश्चय का अर्थ है चाहे कुछ भी हो मुझे लक्ष्य प्राप्त करना है, इसके लिए जो भी प्रयास मेहनत की आवश्यकता है आपको करनी है।
परिस्थितियाँ आती है, लेकिन दृढ़ निश्चय के आगे टिकती नहीं है। दृढ़ आत्मविश्वास, दृढ़ निश्चय के साथ कड़ी मेहनत आप में लक्ष्य वेधन की सामर्थ्य पैदा करता है। चरम पुरुषार्थ में नूतन भाग्य का निर्माण किया जा सकता है। पुरुषार्थ का तात्पर्य है ऐसा कर्म जो मनचाहे लक्ष्य की प्राप्ति करने की क्षमता, योग्यता प्रदान करता है। अटूट दृढ़ निश्चय, अदम्य आत्मविश्वास से ही पुरुषार्थ मिलता है। Obstacles are those to the frightful things you see when you take your eyes off your goals. नौवा, अन्य छात्रों का अनुसरण या नकल। कई छात्र सुबह चार बजे उठकर पढ़ना शुरू पढ़ना शुरू देते हैं, फिर दोपहर में दो घंटे सोते हैं, फिर रात को बारह बजे तक पढ़ लेते हैं, जबकि कुछ छात्रों को दोपहर में नींद ही नहीं आती। अतः यदि ऐसा छात्र दूसरे छात्र की नकल करने लग जाए तो उसका सारा कार्यक्रम ही गड़बड़ा जाएगा। कई छात्र सारे दिन सोते हैं, अन्य छात्रों के सामने यह दिखावा करते हैं कि पढ़ने की कोई चिंता नहीं है, पढ़कर क्या होगा। इस तरह की बातें करके वे अन्य छात्रों को गुमराह करने का प्रयास करते हैं और स्वयं सारी रात पढ़ते हैं। कई छात्र अपने मित्रों का अनुसरण करके ट्यूशन लेते हैं, चाहे उन्हें उसकी ज़रूरत ही नहीं हो। यदि मित्र ने कोई नई किताब खरीदी है तो छात्र उस किताब को अवश्य खरीदेगा, चाहे उसके स्वयं के पास उसकी अच्छी किताब पहले से ही क्यों न हो। कई छात्र दूसरों को गुमराह करके भी नई नई किताबों का नाम बता देते हैं। यहाँ तक कि देखा गया है कि कई छात्र ऐन परीक्षा के पहले अपने मित्रों को नोट्स बन, बनाता देखकर स्वयं नोट्स बनाना शुरू कर देते हैं, चाहे नोट्स बनाने का अब समय बचा ही नहीं हो। कई छात्र तो परीक्षा का फॉर्म भी इसलिए भरते हैं कि उसके कई मित्रों ने वह फॉर्म भरा है, चाहे वह उस परीक्षा हेतु तो बिल्कुल भी तैयार नहीं है। यह एक तथ्य है कि प्रतियोगिता परीक्षा में लगभग 20 प्रतिशत छात्र ही पहले से उचित तैयारी करके परीक्षा में बैठते हैं। 80 प्रतिशत छात्र मात्र इसलिए परीक्षा में बैठते हैं कि उनके मित्र भी परीक्षा में बैठ रहे हैं या माता-पिता को गुमराह करने के लिए, यह बताने के लिए कि वह नौकरी प्राप्त करने हेतु अपनी तरफ से पूरा प्रयास कर रहे हैं, परीक्षा फॉर्म भर देते हैं। परिणाम आप स्वयं सोच सकते हैं कि क्या होता है और फिर अपनी असफलता हेतु पता नहीं क्या-क्या कहानियां गढ़ लेते हैं। Positive attitude and positive thinking along with perseverance and determination to achieve what you desire are the basic requirement of winning a game positively. मुख्यतः मुख्यतः प्रतियोगी परीक्षाओं के संदर्भ में एक बात समझ लेनी चाहिए कि यह कोई स्कूली परीक्षा नहीं है जिसमें 36 से 40 प्रतिशत अंक लाने पर आप पास हो जाएँगे। यहाँ आपको अन्य से अच्छे अंक लाने होंगे। आपकी तैयारी दूसरों की नकल करके फॉर्म भरने से नहीं हो जाएगी। आपको दूसरों से अधिक अंक लाने हेतु पूर्ण ईमानदारी से लगातार एवं कड़ी मेहनत करने की आवश्यकता है।
दूसरों की दिनचर्या, कार्यकलाप की जानकारी स्वयं को प्रेरित करने हेतु आवश्यक हो सकती है, लेकिन स्वयं की कमजोरियों, कमियों और खूबियों, स्ट्रेंथ का आकलन करके ही सफल होना संभव है। अन्य गतिविधियाँ। बहुत से छात्रों को स्कूल कॉलेज जीवन में अन्य गतिविधियाँ बहुत बढ़ चढ़ाकर भागीदारी लेते हुए देखा गया है। आजकल स्कूलों कॉलेज में विभिन्न प्रकार के प्रोग्राम का आयोजन किया जाता है, जिनका वास्तविक उद्देश्य छात्रों को का व्यक्तित्व विकास न होकर अपने स्कूल कॉलेज का प्रचार प्रसार होता है। जैसे किसी मेले का आयोजन, रक्तदान शिविर का आयोजन, वार्षिक कार्यक्रम पर बाहर से किसी कलाकार को बुलाकर उसकी टिकट इत्यादि बेचने का कार्य छात्रों से करवाना, किसी मैगजीन हेतु छात्रों के माध्यम से चंदा एकत्र करवाना इत्यादि। यद्यपि इस तरह के प्रोग्राम के आयोजन से छात्र कुछ सीखता भी है, इसमें भाग लेना गलत भी नहीं कहा जा सकता है, लेकिन यदि इस तरह के कार्यक्रमों में भाग लेना आपकी पढ़ाई की कीमत पर है तो आपका इस तरह के प्रोग्राम में बढ़ चढ़कर भाग लेना गलत ही कहा जाएगा। आपका मुख्य ध्येय पढ़ाई करना है। आपको अपने ल, मुख्य लक्ष्य ध्येय का ध्यान पहले रखना है। कई बार छात्रों के 15-20 दिन ने इन कार्यक्रमों में भाग लेने के कारण बर्बाद होते हुए देखे गए हैं। अतः ऐसी स्थिति से दूर रहना ही लाभप्रद होगा। Don't lose the sight of your primary aim at any cost in all circumstance. अपने मुख्य लक्ष्य को किसी भी कीमत पर किन्हीं भी परिस्थितियों में आँख से ओझल न होने दें। समूह में पढ़ाई। बहुत से छात्र अपने साथियों के साथ एक समूह समूह में पढ़ाई करते हैं। समूह में पढ़ाई, ग्रुप स्टडी पढ़ाई का बहुत अच्छा तरीका है, लेकिन प्रायः देखा यह जाता है कि समूह में पढ़ाई करने वाले छात्र पढ़ाई में कम एवं व्यर्थ बातों में ज़्यादा समय व्यतीत करते हैं। ऐसे समूह में कुछ छात्र ऐसे भी होते हैं जो अन्य की अपेक्षा बहुत कमज़ोर होते हैं या यह कहें कि सापेक्षिक रिलेटिवली रूप से कम योग्यता रखते हैं। वे समूह में पढ़ाई करके अपनी कमजोरियों को तो दूर करना चाहते हैं, लेकिन समूह में पढ़ाई करने का जो लाभ सभी को मिलना चाहिए वह नहीं मिल पाता है। समूह में लगभग समान योग्यता वाले छात्र हैं एवं सभी गंभीरतापूर्वक पढ़ने वाले छात्र हैं, तो प्रत्येक छात्र दूसरे अन्य छात्रों को सहयोग एवं संब संबल प्रदान कर सकता है। लेकिन यदि योग्यता स्तर में बहुत अंतर है या एक दो छात्र पूर्ण गंभीर नहीं है तो इस तरह के समूह में पढ़ने का कोई लाभ नहीं है। अभिभावकों को यह ध्यान अवश्य रखना चाहिए कि किस तरह के समूह में उनका बच्चा पढ़ाई कर रहा है। You have only a few to make your destiny. You use this time with utmost care and diligence.
कई बार यदि एक कमज़ोर छात्र अन्य होशियार छात्रों के समूह में भी पढ़ रहा है तो वह फ्रस्ट्रेशन का भी शिकार हो सकता है। एवं यदि होशियार छात्र अन्य कमज़ोर छात्रों के समूह में पढ़ रहा है तो उसका समय अन्य छात्रों की समस्याओं को हल करने में भी व्यर्थ हो जाता है। साथियों का सहयोग करना गलत नहीं है, लेकिन यह यदि आपकी स्वयं की पढ़ाई की कीमत पर है तो उसे उचित नहीं ठहराया जा सकता। Don't don't pretend to study but do actually study. If group study waste your time, avoid it. भागवादी रवैया। एमबीए में प्रवेश हेतु कैट कॉमन एप्टीट्यूड टेस्ट देने जा रहे कुछ छात्रों से प्रश्न पूछा गया कि उन्हें इस परीक्षा में सफलता प्राप्ति होने की क्या संभावनाएँ लगती है। छात्रों के उत्तर कुछ इस प्रकार थे। तैयारी तो की है, लेकिन सब भाग्य पर निर्भर है। कैट के लिए कितनी भी तैयारी कर लो, परीक्षा में कैसा मूड रहता है यह कोई कुछ नहीं कह सकता। अंग्रेजी में कुछ कमजोरी है, बाकी सभी भागों में कोई समस्या नहीं है। देखो, भाग्य में हुआ तो इस बार तो सफल हो ही जाऊंगा। कैट में पास होने से भी क्या होता है, इसके बाद भी सामूहिक परिचर्चा एवं साक्षात्कारता होता है। पूर्ण सफलता तो भाग्य पर ही निर्भर है। ऐसी महत्वपूर्ण परीक्षा देने वाले छात्रों में अधिकांश ने भाग्य को ही अपना सफलता असफलता हेतु जिम्मेदार बताया। जो छात्र भविष्य में किसी कंपनी के सीईओ पद पर कार्य करके उस कंपनी के भाग्य को बदलने का दावा करेंगे, वे आज स्वयं की सफलता के लिए भाग्य पर आश्रित हैं। यह दृष्टिकोण हर प्रतियोगी परीक्षा में बैठने वाले अधिकांश छात्रों का रहता है और अधिकांश छात्र असफल होते हैं। यह बात बहुत कम लोगों के गले उतरती है कि आप स्वयं के भाग्य निर्माता हैं। चरम पुरुषार्थ से नूतन भाग्य का निर्माण किया जा सकता है। कोई भी सफल व्यक्ति जो कभी असफल भी हुए, अधिकांश सफल व्यक्ति जीवन में सफल होने से पूर्व असफल भी होते हैं। अपनी सफलता या असफलता के लिए भाग्य को जिम्मेदार नहीं मानते हैं। एक सफल व्यक्ति ने अपने सफलता का श्रेय असफलता से मिलने वाली सीख एवं दृढ़ निश्चय को दिया। उनका मानना है कि जितनी बार गिरो उतनी बार पूर्ण दृढ़ निश्चय से उठो और आगे बढ़ो। वस्तुतः सफलता का राज असफलता में ही छुपा है। अतः सफल होना है तो स्वयं पर विश्वास रखें, दृढ़ निश्चय से लक्ष्य प्राप्ति की ओर हर परिस्थिति में बिना डिगे बढ़ते जाएं, सफलता आपका आलिंगन करेगी। If someone betrays you once, it's he fault, it's his fault. If he We tries you twice, it's your fault, beware of the we tries. असफलता आपको आपकी कमजोरियां, कमियों से अवगत कराती है। जो कुछ कर लेता है, पुनः पुनः प्रयास करता है, सफल होता है। इसलिए तो कहा गया है failures are the pillars of success. असफलताएं ही सफलताओं का आधार है। भाग्य सच है और यह भी सच है कि व्यक्ति अपने दृढ़ निश्चय से अपने भाग्य का निर्माण कर सकता है। असफलता एक चुनौती है, स्वीकार करो। क्या रह गई कमी पहचानो और सुधार करो। जब तक न मिले सफलता पुनः प्रयास करो। दूने जोश से करो मेहनत, स्वयं में विश्वास रखो। भाग्य के सहारे नौका कभी पार नहीं होती, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। यह पाठ अगले पार्ट पार्ट में हम लोग लेके आएंगे, लक्ष्यहीनता असफलता की सीढ़ी। ये दूसरा पार्ट था आपका, आखिर क्यों असफल होते हैं छात्र। फिर मिलेंगे अगले पार्ट के साथ।